Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, मेरा नाम है आकाश। मेरे प्यारे विद्यार्थी, जितने बच्चे 2023 बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आप लोगों को महत्वपूर्ण जीवन परिचय बताने वाला हूँ। मात्र आप लोग चार जीवन परिचय याद कर कर आपके बोर्ड एग्जाम में 10 नंबर आप फ्री में आप ले सकते हो। ठीक है, बस मात्र चार ही जीवन परिचय आप लोगों को बताऊंगा। लेखक के जीवन परिचय पूछता है 5 नंबर के, और कवि का जीवन परिचय पूछता है 5 नंबर के। मात्र दो ही लेखक के जीवन परिचय याद करने हैं आप लोगों को, एक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का, एक जयशंकर प्रसाद जी का। और कवि में दो लोगों का याद करना है, surdas जी का, एक tulsidas जी का। देखिए, अब जीवन परिचय तो आपके बुक में भी है, जीवन परिचय तो आप लोगों की क्वेश्चन बैंक में भी है, तो जीवन परिचय बहुत जगह से आप लोगों को मिल जाएगा। लेकिन इस वीडियो को बनाने का पर्पस ये है कि हमने बहुत सरल शब्दों में जीवन परिचय लिख के लेकर आए, बहुत सरल, बहुत कम शब्द में। जिनको याद नहीं हो रहा होगा ना, उनको तो मेरे वीडियो से 100% याद हो जाएगा, इतना सिंपल लिख के लेके आया हूँ। तो बस मात्र आप लोग दो जीवन परिचय इसका, दो जीवन परिचय इसका, चार जीवन परिचय से आप लोग 10 नंबर ले सकते हो। तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। चलो सबसे पहले हम लोग लेखक के जीवन परिचय देखते हैं, वो भी पहला आप लोगों के आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। कैसे एग्जाम में लिखोगे, कौन से पॉइंट पे ज्यादा ध्यान दोगे तो नंबर अच्छा मिलेगा, वो सब कुछ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले आप तो हेडिंग डालोगे, मेन फ्रंट पे ही हेडिंग डालना आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, जो कि लेखक हैं, और यहाँ पे हेडिंग डालना जीवन परिचय। अब देखो, बहुत सरल शब्दों में लिख के लेके आया हूँ। कैसे लिखोगे कि पंडित रामचंद्र शुक्ल का जो जन्म हुआ था वो बस्ती जिले के, अब देखो बस्ती है ना, तो बस्ती को आपको ब्लैक पेन से लिख के हाईलाइटेड कर देना है, या तो ब्लैक पेन से नहीं भी लिखते हो तो उसके नीचे अंडरलाइन कर देना। तो पंडित रामचंद्र शुक्ल का जो जन्म हुआ था वो बस्ती जिले के अगोना नामक, देखो अगोना नामक गांव में, तो इसके नीचे भी अंडरलाइन कर देना है। तो बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था, वो भी किस सन में, तो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। देखो हमने ब्लैक पेन से लिखा है। 4 वर्ष की अवस्था में यह अपने पिता के साथ राठ जिला, देखो ये राठ जिला है, राठ जिला हमीरपुर चले गए और वहीं इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई। और अठारह सौ बानवे ईस्वी में इन्होंने पिता की नियुक्ति मिर्जापुर सदर में कानूनज्ञों के पद पर हुई। और देखिए पिता के साथ ये मिर्जापुर आ गए। फिर क्या हुआ कि 1921 में, ठीक है, इन्होंने मिशन स्कूल, देखो एक स्कूल था, नाम था उसका मिशन स्कूल, मिशन स्कूल से फाइनल की परीक्षा उत्तीर्ण करने के उपरांत प्रयाग के कायस्थ पाठशाला इंटर कॉलेज में नाम लिखवाया। किंतु क्या हुआ था कि गणित में बहुत कमजोर होने के कारण इंटर की परीक्षा वो दे नहीं सके। बाद में उन्होंने क्या किया कि हिंदी शब्द सागर, बहुत इंपॉर्टेंट है, हिंदी शब्द सागर के लिए वैतनिक सहायक के रूप में काशी आ गए वो। कुछ दिनों तक वो क्या थे, नागरी प्रचारणीय सभा पत्रिका का भी संपादन उन्होंने किया। और उसके बाद उनकी नियुक्ति कहाँ पे हुई, तो देखो ये नोट कर लेना, काशी विश्वविद्यालय में हिंदी के अध्यापक के रूप में हो गई। और वहीं उन्नीस सौ सैंतीस में वह विभाग अध्यक्ष के रूप में हो गए। और श्वास का दौरा पड़ने के कारण 2 फरवरी 1941 को इनका देहावसान हो गया। और रचना भी पूछता है, रचना 2 नंबर के लिए आता है। लेकिन इनकी रचना है चिंतामणि, विचार विधि और रस मीमांसा इनकी महत्वपूर्ण रचना है। बस बस इतना ही आप लोगों को लिखना है। देख पा रहे हैं ना कितना हमने सरल शब्दों में लिखा है, बताइए किसी को भी याद हो जाएगा। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय यहाँ पे हो गया आप लोगों का बिल्कुल कंप्लीट। चलिए अब हम लोग दूसरा देखते हैं, और दूसरा जीवन परिचय जिनका हम लोग पढ़ने वाले हैं उनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र जयशंकर प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद नहीं, जयशंकर प्रसाद, दो याद करोगे तो हो जाएगा। जयशंकर प्रसाद हेडिंग फ्रंट पे डालोगे, जीवन परिचय लिखोगे। इनका जीवन परिचय कैसे लिखोगे कि बाबू जयशंकर प्रसाद को जन्म हुआ था, देखिए काशी के एक प्रतिष्ठित वैश्य परिवार में 30 जनवरी अठारह सौ नवासी में हुआ था। और इनके पिता का नाम था श्री देवी प्रसाद साहू सुगनी साहू के नाम से वो क्या थे, उनके पिता प्रख्यात थे। उनकी दानशीलता और उदारता के कारण उनके यहाँ विद्वानों और कलाकारों का बराम, बराबर समादर हुआ करता था। मतलब वो बहुत ही दानशीलता थे और बहुत उदार किस्म के व्यक्ति थे, इसलिए बहुत सारे विद्वान और कलाकार वहां पे आते रहते थे उनके यहाँ। इनकी शिक्षा का प्रारंभ घर पर ही हुआ। किनकी? जयशंकर प्रसाद का। देखिए उन्होंने संस्कृत हुआ, फारसी हुआ, उर्दू हुआ और हिंदी की शिक्षा का प्रारंभ घर पर ही स्वाध्याय से प्राप्त किया। उन्होंने इन विषयों को अपने घर पे ही रह के स्वयं से पढ़ाई किया है। कुछ समय के लिए उन्होंने स्थानीय क्वींस कॉलेज में नाम लिखवाया, किंतु वहां आठवीं कक्षा से ऊपर नहीं पढ़ सके। और बारह वर्ष, आप लिखेंगे कि बारह वर्ष की अल्प आयु में इनके पिता का देहांत हो गया और इनका जो अधिकांश जीवन जो है वो काशी में बीता। जीवन में देखिए तीन चार यात्राएं करने के अवसर मिला उनको, जिसकी छाया इनकी कुछ रचनाओं में प्र-, प्रभावित अरे प्रतिभाषित होती हैं। और देखिए यक्ष्मा, यक्ष्मा को बोलते हैं टीबी रोग, ठीक है। टीबी रोग के कारण प्रसाद जी का जो देहांत है वो पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को हो गया, ठीक है, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी को हो गया। देखिए कितना सिंपल है। और इनकी रचनाएं जो है, इनकी रचनाएं मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इनकी रचनाएं तीन ही महत्वपूर्ण हैं, एक रस मीमांसा, एक त्रिवेणी, एक सूरदास। बस इतना ही लिखना है और ये भी इनका भी जीवन परिचय हो गया खत्म। तो लेखक के हमने दो जीवन परिचय बता दिया, जैसा कि आपने आप लोगों को बताया था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का और जयशंकर प्रसाद जी का। अब कवि का देख लीजिए, और कभी कभी बहुत हमने सिंपल लिख के लेके आएगा है, तुरंत याद हो जाएगा आप लोगों को। चलिए पहले हम लोग सूरदास जी का देखते हैं। देखिए सूरदास जो कि कवि हैं, यहाँ मेन फ्रंट पे सूरदास डालोगे, नीचे डालोगे जीवन परिचय, फिर लिखना प्रारंभ कर दोगे। सूरदास का जन्म देखो आगरा, आगरा से मथुरा जाने वाली सड़क पर रूनकता नामक ग्राम में वैशाख सुदी चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। कह रहा है कि सूरदास का जो जन्म हुआ था वो आगरा में हुआ था। आगरा से जो मथुरा जाने वाली सड़क है और वहां पे उनके बीच एक गांव पड़ता है रूनकता, वहीं पे उनका जन्म हुआ था वैशाखी सुदी में चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में। बस फिर लिखोगे विद्वानों में इनका जन्म जन्मांध होने का संबंध में मतभेद है, मतलब बहुत सारे जो वैज्ञानिक थे वो उनका जन्म से ही वो अंधा थे, उनमें बहुत मतभेद था। वो लोग सोच रहे थे कि नहीं जन्म से अंधा नहीं है, बहुत लोगों में मतभेद था। कुछ लोगों का विचार था कि सूर के काव्य में जैसा सजीव तथा स्वाभाविक चित्रण मिलता है वैसा किसी जन्मांध से कभी कदापि संभव नहीं हो सकता है। मतलब उनका कहने का मतलब यह था सभी साइंटिस्टों का कि जो उन्होंने काव्य रचना लिखी थी वो काव्य रचना में उनका ऐसा सजीव स्वाभाविक चित्रण वो किए थे कि ऐसा लगता था कि कोई अंधा व्यक्ति नहीं कर सकता है ऐसा। ठीक है, देखिए जनश्रुति के आधार पर वे इन्हें बाद में अंधा हुआ मानते हैं सभी लोग। सूरदास जो है सरस्वत ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे और 18 वर्ष तक निकटवर्ती ग्राम में रहकर संगीत का अध्ययन उन्होंने किया और सत्संग के प्रभाव से उन्हें धर्मशास्त्रों का क्या हुआ, ज्ञान प्राप्त हुआ। और बचपन से ही विरक्त हो ये गौ घाट पर रहने थे। ठीक है, कह रहा है विरक्त हो ये गौ घाट पर रहने लगे। कह रहा है कि बचपन से वो विरक्त हो गए और गौ घाट पर रहने लगे, रहने लगे थे। देखिए वल्लभाचार्य को उन्होंने एक स्वर स्वरचित पद सुनाया जिस पर प्रसन्न होकर उन्होंने इनसे श्री कृष्ण लीला को छदबद्ध करने का, ठीक है, सुझाव दिया। कह रहे हैं कि जो वल्लभाचार्य कवि थे उनको उन्होंने एक स्वरचित पद जो अपने खुद वो पद लिखे थे उन्होंने उनको सुनाया और उन्होंने यह उनको सजेशन दिया कि वो श्री कृष्ण का छदबद्ध करने का सुझाव दिया कि श्री कृष्ण के वो भक्त मतलब भजन करें। फिर कह रहे हैं यह वल्लभाचार्य के शिष्य बन गए। ठीक है, और वहीं गोवर्धन पर्वत पर बने श्रीनाथ जी के मंदिर, ठीक है, श्रीनाथ जी के मंदिर तक यहाँ पे नोट कर लेना। मंदिर में वो क्या करने लगे, कीर्तन करने लगे, मंदिर में कीर्तन करने लगे। और सूरदास जी अष्ट छाप के सर्वश्रेष्ठ कवि थे। इनकी मृत्यु जो है पारसौली ग्राम में पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी के आसपास हुई थी। और इनकी जो रचनाएं महत्वपूर्ण हैं वह है सूर सरावली, ठीक है, और साहित्य लहरी। ठीक है, इतना ही पॉइंट आप लोगों को याद करके जाना है सूरदास के जीवन परिचय में। ठीक है, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। एक जीवन परिचय और बचा है उसको मैं बता देता हूँ। वो जीवन परिचय आप लोगों का है tulsidas का। ठीक है, ये देखिए ये जीवन परिचय है tulsidas का। इनका जीवन परिचय बढ़िया से देख लो, बस पूरा का पूरा Topic खत्म। देखो tulsidas मेन फ्रंट पे हेडिंग डालोगे, नीचे लिखोगे जीवन परिचय, और इनके जीवन परिचय में आप लोग लिखोगे कि tulsidas का जो जन्म हुआ था वो बांदा जिले के राजापुर नामक गांव में हुआ था। बांदा जिला पड़ता है, वहां पे एक गांव का नाम था राजापुर, वहीं उनका जन्म हुआ था, वो भी किस सन में, पंद्रह सौ चौवन ईस्वी में। ठीक है, कुछ लोग इनका जन्म स्थान एटा जिले के सोरो नामक स्थान को मानते हैं। देखिए बहुत लोग इनका जन्म एटा जिले के सोरो नामक स्थान पर मानते हैं। और यह सारी सारियु प्रारणीय ब्राह्मण थे। इनके पिता का जो नाम था वो आत्माराम दुबे था और माता का नाम था हुलसी, ठीक है, हुलसी देवी नाम था।
कह रहा कि अभुक्त मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें त्याग दिया। मतलब कह रहे हैं कि इनका जन्म हुआ वो मूल नक्षत्र में हुआ, इसलिए उनके माता पिता ने इनको त्याग दिया, छोड़ दिया। स्वामी नरहरिदास ने इनका पालन पोषण किया। ठीक है, काशी के शेष सनातन नामक विद्वान ने इन्हें वेदों, पुराणों आदि ग्रंथों को ज्ञान कराया। कौन, याद रखिएगा, काशी के वो सनातन नामक विद्वान थे, उन्होंने इनको वेदों के बारे में, पुराणों के बारे में और ग्रंथों के बारे में उनको ज्ञान प्राप्त कराया। और इनका विवाह जो हुआ दीनबंधु पाठक की कन्या रत्नावली से हुआ था। दीनबंधु की एक लड़की थी रत्नावली, उन्हीं से इनका विवाह हुआ था। वे पत्नी के प्रेम में बहुत अनुरक्त रहते थे कि पत्नी के उपदेश से ही इनके मन में वैराग्य उत्पन्न हुआ। ठीक है, पत्नी ने ही उनको उपदेश दिया, ठीक है, और उनके ही उपदेश से उनके मन में वैराग्य उत्पन्न हो गया। और इनका जीवन जो है काशी, अयोध्या और चित्रकूट में अधिक व्यतीत हुआ। और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो काशी के अस्सी घाट पर संवत कब सोलह सौ अस्सी ईस्वी में हुई इनकी मृत्यु। और इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं वह हैं रामचरितमानस, एक विनय पत्रिका, एक कवितावली, दोहावली, गीतावली। ठीक है, यह इनकी महत्वपूर्ण रचना है। तेरह उनकी रचनाएं दिया था, लेकिन तेरह लिखने की जरूरत नहीं है, हमने यहाँ पे आप लोगों को तीन चार बता दिया, दो भी लिख दोगे तो काम बन जाएगा आप लोगों का। तो ये था आप लोगों का जीवन परिचय, जो कि बस मात्र दस मिनट की वीडियो में आप लोगों का दस नंबर तैयार हो गया। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। यही जीवन परिचय आप लोगों को याद करके जाना, बहुत सिंपल वे में लिखा हूँ, नोट कर लेना, याद कर लेना। वीडियो पसंद आएगा तो जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना और अपने फ्रेंड यहाँ शेयर भी कर देना। चलो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।